आज हमने एक application launch किया है इशान Thumbnail Maker जिसमें आप अपने YouTube वीडियो के लिए, Facebook के लिए, Instagram के लिए, Twitter के लिए या किसी भी platform के लिए HD quality की thumbnail बना सकते हैं अपने mobile phone पर ही तो इसके लिए वीडियो की description में मैंने आपको एक link दिया है आप उस पर click करके इशान Thumbnail Maker application को download कर लिजिए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने YouTube वीडियो के लिए इशान Thumbnail Maker में HD quality की thumbnail बना सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं अपन करने पर आपको permission देनी होगी camera और storage की आप ok करेंगे और यहाँ permission देंगे यहाँ पर 4 option दिये गए हैं आप पहला option चूज करेंगे create thumbnail का अब यहाँ पर आपको अपनी thumbnail का एक background चूज करना होगा background में या तो आप यहाँ पर काफी सारे रेडिमेट background दिये गए हैं इसमें से आप कोई एक चूज कर सकते हैं जिसे आप बिना किसी copyright के अपनी thumbnail में यूज कर सकते हैं यह फिर यहाँ पर देखे नीचे gradient हैं यहाँ से आप gradient बना सकते हैं तो colors को यहाँ पर आप add करके अपना खुद का एक gradient बना कर उसको अपनी thumbnail के background में यूज कर सकते हैं यह फिर आप यहाँ colors पर click करेंगे तो यहाँ से आप एक single color को अपनी thumbnail का background बना सकते हैं यह आप यहाँ गैलरी पर click करके अगर आपकीіяלरी में कोई background image रखी हुई है तो आप उसको इंसर्ट करके यहाँ पर background बना सकते हैं यह फिर आप सीधे यहाँ इस background को choose कर लेता हूँ, अब यहाँ पर आपको size choose करना होगा, इसमें आपको Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, LinkedIn, सभी size दे गए हैं, अगर आप अपने YouTube channel के लिए YouTube cover बनाना चाहते हैं, तो आप पहला option choose करेंगे, और thumbnail बनाने के लिए आप second option choose करेंगे, YouTube thumbnail, यहाँ पर OK करेंगे, तो देगे यहाँ प अपने background को change कर सकते हैं, अब यहाँ पर हमें image add करनी है, जिसके लिए हम image पर click करेंगे, यह तो आप direct camera से एक image click कर सकते हैं, अगर आप किसी product का review कर रहे हैं, तो आप यहाँ से click कर लीजिए, वरना आप यहाँ gallery में जाएंगे, और वहाँ से कोई भी image जो आप insert करना चाहते हैं, उसको choose करेंगे, इस तरह से यहाँ पर हमने एक image ले ली है, आप यहाँ पर इसको crop कर लेंगे इस तरह से और ok करेंगे, तो image यहाँ पर देखिए, आ चुकी है, अब यहाँ पर हम इसका size बढ़ाएंगे, इस तरह से जितना भी हम अपनी image में रखना चाहते हैं, आप यहाँ टेक्स पर क्लिक करेंगे, आप जो भी टेक्स यहाँ पर add करना चाहते हैं, किसी भी language में कर सकते हैं, English के लिए आप यहाँ नॉर्मली ऐसे ही type करेंगे, और Hindi के लिए आप input tool keyboard यहाँ पर download करेंगे, चलिए यहाँ पर मैं English में type कर देता हूँ, इसके बाद ok करे यहाँ पर text आ चुका है, text का size इस तरह से हम कमिया जादा कर सकते हैं, और जब हमने आपर text लिया है, तो यहाँ पर font में जाकर के हम इसके font को change कर सकते हैं, इस तरह से, color में जाकर के हम इसको एक color दे सकते हैं, और shadow में जाकर के यहाँ पर हम इसको एक shadow दे सकते हैं, अगर आ आप कोई color भी यहाँ पर दे सकते हैं तो हमें यहाँ पर कोई color नहीं देना है तो हम इसको cut कर देंगे background की यहाँ पर जरूरत नहीं है 3D में जाकर के आप इसको यहाँ पर इस तरह से rotate कर सकते हैं इसके बाद आप यहाँ पर इस तरह से इसको set कर लेंगे जितना भी size आपको चाहिए आप यहाँ पर बढ़ा सकते हैं, यहाँ stickers पर click करके आप कोई sticker भी यहाँ पर add कर सकते हैं, काफी सारे stickers यहाँ पर दिये गए हैं, यहाँ पर word के sticker आप डाल सकते हैं, ribbon के डाल सकते हैं, चली हम यहाँ पर एक sticker डाल लेते हैं, इस तरह से, इसके बाद यहाँ पर आप कोई effect भी apply कर सकते हैं, कापी सारे effects यहाँ पर दिये गए हैं, हमें कोई effect apply नहीं करना है, हमें यहाँ पर logo add करना है, तो हम image पर click करेंगे, और gallery में जहाँ पर भी logo रखा हुआ है, उसको select करेंगे, और इस तरह से logo को select कर लेंगे, और यहाँ पर इसको crop कर लेंगे, ओके logo आ चुका है, अब हम इसको एक corner में fit कर देंगे, इस तरह से यहाँ पर हम size छोटा करेंगे, और ले जा करके एक corner में रख देंगे, अब यहाँ पर देखी एक watermark शो हो रहा है, इशान thumbnail maker, इसको remove करने के लिए आप इस पर click करेंगे, यहाँ remove पर click करेंगे, एक add यहाँ पर show होगा, आप इस add को देखेंगे, add को पूरा देखने के बाद आप यहाँ cut पर click करेंगे, तो देखी यहाँ से watermark खतम हो जाएगा, इसके बाद इसको save करने के लिए आप यहाँ done पर click करेंगे अब यहाँ तो आप design में इसको save कर सकते हैं design में save करने का फायदा आपको यह मिलेगा कि आप बाद में इस पर फिर से काम कर सकते हैं यह फिर आप इसको image में save कर सकते हैं तो चलिए पहले हम design में इसको save कर देते हैं, इसके बाद हम इसको image में भी save कर लेते हैं, अब यहाँ पर यह image design में और image में दोनों में save हो गई है, आप पहले में आपको design में save करने का फायदा दिखा देता हूं, आप विश्वान thumbnail maker application को open करेंगे, my designs पर आप click करेंगे, तो यहाँ पर दिखें जो designs आपने बनाये हैं वो आ जाएंगे, और यहाँ से आप फिर से इसमें editing कर सकते हैं, तो इस तरह से यहाँ पर आप आसानी के साथ कुछी steps को follow करके, एक HD quality की thumbnail बना सकते हैं, आपको बस कोई एक background यहाँ से ले लेना है, background लेने के बाद आप size choose कर लेंगे, YouTube thumbnail या जो भी आप बना रहे हैं, OK करेंगे, अब यहाँ पर आपको test के, effects के, photos के, सबी options मिल जाएंगे, इसके बाद इसमें कोई भी आप image डाल सकते हैं, effect डाल सकते हैं, sticker डाल सकते हैं, और इसके बाद यहाँ पर यह watermark है, इसको remove करने के लिए बस आप इस पर क्लिक करेंगे, remove पर क्लिक करेंगे, आपको एक add देखना पड़ेगा, add देखने के बाद यहाँ पर यह watermark remove हो जाएगा, इसके बाद इस thumbnail को आपके ही भी use कर सकते हैं, बीना किसी copyright के